मोगरे के पौधे की केयर किस तरीके से करेंगे जिससे कि आने वाले समय में बहुत जल्द आपके मोगरे में फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाए और मोगरे का पौधा सूखे भी ना। मोगरे के पौधे को नवंबर के बाद से दिसंबर और 14 जनवरी के बीच में, यानी कि एक सवा महीने तक रेस्ट पीरियड में छोड़ना होता है और ये हर उस पौधे के साथ होता है जो सालों भर जो पौधे फ्लावरिंग करते हैं। जैसे ये मेरे मोगरे का पौधा आपको दिख रहा है, ये लास्ट ईयर जनवरी से लेकर लास्ट मंथ तक यानी कि अक्टूबर एंड तक बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता रहा, फिर धीरे धीरे फ्लावर कम होने लगे। तो आपके पौधे के साथ भी ऐसा हो रहा होगा अभी कि फ्लावरिंग बिल्कुल नहीं हो रही है, ना के बराबर है। तो सबसे पहले स्टेप में आप क्या करेंगे, पौधे को कट कर दीजिए, यानी कि डीप प्रूनिंग कर दीजिए। मोगरा को इस सीज़न में डीप प्रूनिंग किया जा सकता है, इससे कोई नुकसान नहीं होगा और बहुत जल्दी नई शूट्स आप ले पाएंगे। आज के वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ किस तरीके से आप अपने मोगरा को स्वस्थ रख सकते हैं, आने वाले समय के लिए रेडी कर सकते हैं। तो डीप प्रूनिंग कर दीजिए। डीप प्रूनिंग कहने का मतलब है कि ऊपर से कट कर दीजिए, आपको जिस तरीके का शेप देना है आप मोगरे में दे सकते हैं। जैसे कि देखिए ये वही पौधा है जो इतनी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा था और इसको मैंने अच्छे से कट कर दी कर दिया है और जिस तरीके के शेप में रखना है आप रख सकते हैं। और अब आप देखेंगे कि इस पर 10 से 15 दिन हुए और न्यू छोटी-छोटी शूट्स आना शुरू हो गई हैं। ये जो न्यू पत्तियां या न्यू ब्रांच निकल रही हैं, इस पर भी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग अभी जनवरी के एंड के बाद से शुरू हो जाएगी। अब सेकेंड चीज़ ये है कि मोगरा को अभी कोई हेवी फर्टिलाइज़र तो नहीं देना है, लेकिन जो फर्टिलाइज़र मैं बता रही हूँ ये नाइट्रोजन और कैल्शियम से युक्त है। ये दोनों खाद मिल करके आपके मोगरे की पत्तियों को सूखने से बचाएंगे और कैल्शियम आपके मोगरा के लिए एक इसेंशियल, आप कह सकते हैं, ज़रूरी खाद है। अगली चीज़ ये है कि मोगरा को आप पूरे दिन के सनलाइट में रखेंगे, मोगरे को शेड में नहीं रखना है, ओपन में जहां आप रखते थे उसी जगह पे रखना है। मोगरे के पौधे को डोरमेंसी से बचाने का या, या सूखने से बचाने का जो तरीका है, ये बेस्ट तरीका है जो आज मैं आपको बता रही हूँ। वैसे मोगरा ये परमानेंट प्लांट होता है, तो मोगरे को सालों साल हम इस प्रोसेस से संभाल कर रख सकते हैं। यदि मोगरे के पौधे को आपने ज़मीन में लगा रखा है तो ज़मीन के चारों तरफ आप गुड़ाई कर देंगे। गुड़ाई करने से रूट्स भी स्ट्रांग होती हैं। मोगरे के पौधे को यदि आप तरोताज़ा और फ्रेश रखना चाहते हैं तो इसके लिए हमेशा आप घरेलू चीज़ों का ही इस्तेमाल करें। मोगरा एक ऐसा पौधा है जिस पर यदि आप बहुत ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करेंगे तो ये पौधा ख़राब भी हो सकता है। मोगरे को यदि आपने 10 से 12 इंच के कंटेनर में लगाया है और पौधा बहुत ही घना हो गया है और आप सोच रहे हैं रीपॉट करने के लिए, तो रीपॉट करने का ये सही टाइम नहीं है। ये बात मैं इसलिए अभी बता देती हूँ क्योंकि किसी की क्वेरी थी कि क्या पौधे को अभी हम रिपोर्ट कर सकते हैं? नहीं। कटिंग ऊपर से कर सकते हैं जिससे आपके पौधे को कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि मेरे पौधे की तरह नई शूट्स आने लगेंगी। लेकिन रिपोर्ट करने का ये सही टाइम नहीं है, क्योंकि जब ठंड ज़्यादा होती है तो जड़ों का विस्तार नहीं हो पाता। रिपोर्ट करने के लिए आप फैब का मंथ रखिए, चौदह फरवरी के बाद ही अपने पौधे में रिपोर्टिंग कीजिए। अब अगली चीज़ ये है कि गुड़ाई जो हर एक पंद्रह दिनों के बाद आप करेंगे, गुड़ाई करने से दो तीन फायदे एक साथ हो जाएंगे। एक तो पौधे के ऊपरी सतह पर किसी भी प्रकार के फंगस या किसी ऐसे चीज़ का अटैक नहीं होगा जिससे पौधे की जड़ें खराब हों। गुड़ाई करने के तुरंत बाद आपको क्या करना है, एक चम्मच चाय पत्ती, यूज्ड टी लीफ हो तो दो चम्मच ले सकते हैं, और फ्रेश टी है तो इस तरीके से आप देख रहे हैं, एक चम्मच भी नहीं, मैंने थोड़ा कम ही लिया है। वैसे ये ग्रीन टी है, आप फ्रेश टी जो भी टी आपके घर में अवेलेबल है उसका इस्तेमाल कीजिए और ऊपर से डाल दीजिए। ऐसा करने से क्या होगा कि जो नाइट्रोजन है नेचुरल तरीके से आपके पौधे को जो मिल रहा है, इससे आपके पौधे की पत्तियां तो लश ग्रीन होंगी और पौधा सूखेगा भी नहीं। ये जो चाय पत्ती होते हैं इनके तीन चार फायदे हैं हमारे पौधे पर। एक तो ये है कि मिट्टी नेचुरली एसिडिक होती है। मिट्टी जब एसिडिक हो जाती है तो पौधे जो खासकर जो पीएच सिक्स टू सेवन में सर्वाइव करते हैं उनके लिए एक उचित माहौल मिल जाता है। और मोगरा को अगली जो इम्पोर्टेंट चीज़ चाहिए वो है कैल्शियम। जितने भी वाइट फ्लावर्स होते हैं उन्हें कैल्शियम की मात्रा बहुत ज़्यादा चाहिए रहता है। ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये है चूना, जो पान के दुकान पर मिलता है, ये वही चूना है। ये एक चम्मच आपको दे देना है। अच्छा, वो जो चाय पत्ती वाला मैंने अभी आपको बताया वो भी मंथ में एक बार ही करना है और इसे भी मंथ में एक बार ही करना है। जितना चूना मैं इसमें दे रही हूँ ये शायद आप किसी और पौधे पर दें तो उतना फ़ायदा ना करे जितना कि मोगरे पर करता है। मोगरे पर कैल्शियम युक्त किसी भी फर्टिलाइज़र को यूज़ करने से आप बहुत ही जल्दी रिजल्ट देख पाएंगे। इस तरीके से एक चम्मच डाल दिया, बाद में वाटरिंग कर दीजिए। इन दोनों ही चीज़ों को आप पानी में भिगो करके भी दे सकते हैं। जैसे चाय पत्ती एक चम्मच ले लिया, उसे तीन चार घंटे के लिए पानी में भिगो दिया और फिर उसके पानी को जड़ों में डाल दिया। ड्राई और ये लिक्विड दोनों ही तरीके से यूज़ किया जा सकता है। जब फ्रेश टी लीफ ले रहे हैं तो आप एक चम्मच से भी कम लेंगे, लेकिन यूज़ टी लीफ ले रहे हैं, जैसे जो चाय हम घर में बनाते हैं उसके बाद जो चाय पत्ती बच जाती है उसे अच्छे से वॉश कीजिए, सुखा लीजिए। यदि उसमें अदरक है तो उसके लिए कोई टेंशन नहीं है, अदरक से आपके पौधे को कोई नुकसान नहीं होगा, और उसे दो चम्मच भर के आप डाल दीजिए। इससे आप देखेंगे कि आने वाले समय में आपका पौधा स्वस्थ भी है और डोरमेंसी में बिल्कुल ख़राब नहीं होगा पौधा, और बहुत जल्दी फोर्टीन जनवरी के बाद से नई शूट्स आएंगी और फ्लावरिंग फैब के शुरू में ही आप ले पाएंगे। मेरे पास मोगरे के तीन चार पौधे हैं और बहुत सालों से चलते आ रहे हैं, इसलिए मोगरे को किस तरीके से संभाल कर रखना है इस पर मैंने अपना अनुभव आपके साथ शेयर किया। अब अगली चीज़ है वाटरिंग। वाटरिंग डेली करनी है, धूप में रखना है जिस तरीके से रखा है आपने। प्रूनिंग एक बार ही कर देना है, बार बार नहीं काटना है। जैसे हम पहले हर बार फ्लावरिंग के बाद प्रून करते थे, वो फ्लावरिंग के बाद होती है। अभी आपको सिर्फ ऊपर से एक शेप दे दीजिए जिससे कि आप देखेंगे कि नई शूट्स हो पाएंगी। और एक चीज़ और है कि मोगरे का जो फ्लावर है वो नई शूट्स पर ही, नई स्टेम पर ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। इस तरीके से यदि आप अपने मोगरे के पौधे का ख्याल रखेंगे तो इसे सर्दियों में सूखने से बचा सकते हैं। एक चीज़ और है कि यदि मोगरे की पत्तियां ऑलरेडी आपकी पत्तियां ड्राई दिख रही हैं तो आप क्या कीजिए, इसी चाय पत्ती को रात भर पानी में भिगोइए और अगले दिन छान लीजिए। छान कर स्प्रे बॉटल में भर दीजिए और वीक में दो या तीन बार बहुत अच्छे से पत्तियों को वॉश कर दीजिए। अब इससे क्या होगा, नाइट्रोजन डायरेक्टली जड़ों तक जा रहा है, नई लश ग्रीन पत्तियां तो आएंगी, साथ ही साथ पौधे में जो वर्मीज हैं वो नेचुरली बहुत अच्छी मात्रा में डेवलप हो जाएंगे और आपका पौधा स्वस्थ हो जाएगा। यदि पौधे पर बहुत ज़्यादा फंगस का अटैक है तो आप फंजीसाइड से स्प्रे भी कर सकते हैं। लेकिन ये जो चायपत्ती का पानी मैंने आपको बताया है ये मोगरे के पौधे पर बहुत ही अच्छा काम करता है। आप एक बार इस्तेमाल करके देखिए और जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, जितनी जल्दी हो सकता है मैं आंसर देने की कोशिश करूंगी। धन्यवाद। और हाँ, ज़मीन में यदि आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो चारों तरफ से गुड़ाई करके एक से दो मुट्ठी आप यूज टी लीफ ज़मीन में ही डाल दीजिए और ऊपर से मिट्टी भर दीजिए। भर के दो तीन चम्मच आप चूना डाल दीजिए और ऊपर से मिट्टी भर के छोड़ दीजिए, वो अपने आप रूट्स तक पहुंच जाती हैं। उनके लिए अलग से कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं होती है। धन्यवाद।